नमस्कार, मैं हूँ भावना शर्मा और आप देख रहे हैं aawaaz India news का खास प्रोग्राम।
राजस्थान में लगातार ग्रामीण क्षेत्रों में पिछले दो महीने से लोड शेडिंग का बहाना बनाकर सरकार समय बिता रही है, जिसमें ग्रामीण क्षेत्रों में रात के समय आमजन को सबसे भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। सरकार द्वारा लगातार प्रतिदिन लोड सीडिंग का बहाना बनाकर रात्रि के समय प्रतिदिन दो से तीन घंटा अनियमित विद्युत कटौती की जा रही है। गर्मी से बेहाल मौसम में रात के समय लोग घरों से बाहर आकर रात गुजार रहे हैं, लेकिन सरकार की ओर से प्रतिदिन का एक ही बात, वर्तमान राजस्थान में राज्य सरकार पिछले लगातार कई महीनों से विद्युत कटौती को लेकर फ्लॉप नजर आ रही है। ग्रामीण क्षेत्रों में गहलोत सरकार को अब याद किया जा रहा है, जो कि जादूगर के शासन में किसी भी प्रकार की विद्युत संबंधित समस्या उत्पन्न नहीं हुई। वर्तमान राज्य सरकार सबसे ज़्यादा फ्लॉप विद्युत के मामले में हो रही है और ग्रामीण क्षेत्रों में तो सबसे ज़्यादा बीमार बुजुर्गों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। भीषण गर्मी के दौरान सरकार को ये बहाना आगामी समय के लिए बहुत हानिकारक साबित होगा। जनता ने सबक सीख लिया है कि वर्तमान सरकार राज्य सरकार द्वारा विद्युत के अलावा कई ऐसे मामले हैं जिसमें सरकार पूरी तरह से प्राप्त नजर आ रहे हैं। विधानसभा में प्रतिदिन नए नए घोषणाएं जारी हैं, लेकिन धरातल पर एक भी योजना अभी तक इस सरकार से लागू नहीं हुई है, बल्कि ग्रामीण क्षेत्रों में गरीब लोगों को परेशान किया जा रहा है। भाजपा सरकार इससे पूर्व में कई बार शासन राज्य में किया है, लेकिन इस बार सबसे ज़्यादा आमजन परेशान हो रहे हैं। आगामी विधानसभा के उपचुनाव में विद्युत कटौती को लेकर भाजपा को भारी नुकसान झेलना पड़ेगा। चाहे सरकार कितना भी बहाना बनाकर जनता को बेवकूफ़ बना रही है, लेकिन जनता अब पूरी तरह से सरकार की चापलूसी से सबक ले लिया है। सत्य आपके सामने से सुरेश वाघेला की एक खास रिपोर्ट।